हलो गाइज वलकम टू पूरी पडाई तो रहा हम स्टार्ट करने वाले हैं CSS table जिसमें हम देखने वाले है CSS table vertical alignment vertical alignment मतलब आपका top हो सकता है center हो सकता है या फिर bottom हो सकता है यह आपका vertical alignment में आता है the vertical align property set the vertical alignment like the top bottom or middle of the content of the table heading or table data your definition by default the vertical alignment of the content is in a table is the middle both table heading or table data element तो जो आपका table heading or table data होता है वो vertically जो होता है हमारा वो middle में रहता है ना की उपर रहता है ना नीचे रहता है इस सबको हम चीरे यूज करके देखेंगे यह by default रहता है यह फिर नहीं रहता है हम practically चीरे यूज करके देखेंगे यह सामने आपके एक्जामपल है हम लिखेंगे vertical alignment और से bottom दे सकते हैं center दे सकते हैं यह फिर टॉप दे सकते हैं तो इससे यूज करके देखते हैं आपके notepad पर यहां पर आपके सामने एक एक्जामपल है और यह जो एक्जामपल है मैंने आपको अल्रेडी पहले बता चुका हूं कि जो style है वो स्टार्ट करने के लिए लगाते हैं यह starting tag और यह आपका ending tag है और table में आपका border देना मैं आपके table border मैं आपको सखाया था इसके आपके by default चीजे हैं जो कि हम यूज करने वाले हैं इसके बाद हम यूज करेंगे alignments तो मैं इसे save करता हूं और इसके बाद हम alignment लेना start करेंगे अभी मैं आपको by default दिखाता हूं कि यह चीजे है कैसी अभी इसको मैं save करूंगा CSS table vertical alignment dot html से dot html मैं इसलिए save करा ताकि आप इसको मैं open कर रहा हूं browser से तो यहां पर आप सामने देख सकते हैं यह by default मिडिल में है ना यह उपर है ना यह नीचे है by default आपका मिडिल में है और यह भी आपका by default मिडिल में है तो इसको हम top में और bottom में करके देखते हैं यह चीजे work कैसे कर रहे हैं आपकी तो table heading के लिए आप क्या लगाएंगे वर्टिकल अलाइन और से करेंगे हम top और से हम save करेंगे save करने के बाद अगर से हम reload करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यह जो है वो टॉप पर पहुंच चुका है अगर इसे भी आप टॉप पर पहुंचाना जाते हैं या फिर ऐसे bottom में पहुंचाते हैं तो किस तरह से work करेंगे यहाँ पर आप लिखेंगे तो वर्टिकल अलाइन बॉटम इसके बाद फाइल को हम save करेंगे जैसे यहाँ पर refresh करेंगे तो आप कुछ और पता चलेंगी अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह डाउन में आ रहा है आपका तो आपका बॉटम हो चुका है यहाँ पर तो इस तरह से आप वर्टिकल अलाइनमेंट को यूज कर सकते हैं अपने प्रिजेंटेशन देने के लिए CSS के थरूब आई होप आपको टेप पिल वर्टिकल अलाइनमेंट से उन में आया होगा तो थैंक यू गाइस मीट में रो नेक्स वीडियो तब तक के लिए गुडबाई यह फीडबेक इस वैलिबल फॉर आल जो प्लीज कमेंड लाइख और शेर विद यू फ्रेंड्स थैंक यू